तो दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं fantasy sports spy YouTube channel और मैं हूं गौरव। आज हम जो चैनल में मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा सीरी ए का एक बहुत बड़ा match Genoa versus Inter Milan के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। इसके बाद एक और मैच है, थोड़ा लेट नाइट है वो वो मैच का दोस्तों वीडियो तो नहीं आ पाएगा, लेकिन उस मैच की दो स्मॉल लीग टीम और जो अभी हम मैच कवर कर रहे हैं इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और दो फाइनल एसएल टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिलने वाली है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ज़रूर जुड़ जाइए। अब चलते हैं इस मैच का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो बात करें Genoa और Inter Milan की, ये मैच Genoa के होम ग्राउंड में खेला जाएगा आज रात 11 पीएम पे। अगर हम सीरी ए का पॉइंट्स टेबल देखेंगे तो अभी भी दोस्तों यहाँ पे एक क्लियर विनर हमें नहीं मिला है। जुवेंटस अपना पिछला गेम हार गया, नहीं तो अभी तक वो चैंपियन होता। तो थोड़ा सा खुला हुआ है सीरी ए का, अभी कोई भी टीम खिताब जीत सकती है, लेकिन ज़्यादा चांसेस यहाँ पे आप देखेंगे टॉप वन में जो जुवेंटस है उन्हीं के, क्योंकि अस्सी पॉइंट है उनके। लेकिन अगर रिजल्ट कुछ उनके फेवर में नहीं जाते तो यहाँ पे Inter Milan जैसी टीम भी इसका फ़ायदा उठा सकती है। तो मिलान जो हमारी आज की टीम है थर्ड पोजीशन में Inter Milan की टीम, आप देखेंगे तो इनके 73 पॉइंट है और कोरोना ब्रेक से पहले ये जुवेंटस के लगातार बराबर में चल रहे थे, एक या दो पॉइंट का फ़र्क था। लेकिन कोरोना ब्रेक के बाद से रिजल्ट्स कुछ ऐसे रहे, इनके फेवर में नहीं गए, जिस वजह से दोस्तों Inter Milan यहाँ पे थर्ड पोजीशन में आ गई है। एटलांटा ने उनको क्रॉस कर दिया है। अगर आप गोल स्कोरिंग स्टैट देखेंगे तो बहुत अच्छे स्टैट यहाँ पे दिखेंगे। 74 गोल Inter Milan की टीम पूरे सीजन में स्कोर कर चुकी है, जो कि जुवेंटस से भी एक ज़्यादा है, और इन्होंने सिर्फ 36 गोल ही कंसीड किया है, जो कि जुवेंटस से दो कम है। तो ओवरऑल बहुत बढ़िया इस सीजन में Inter Milan का परफॉर्मेंस रहा है, लेकिन पिछले कुछ मैचेस अच्छे ना जाने के कारण ये यहाँ पे थर्ड पोजीशन में आ गए हैं। और आज इनके लिए आप जान ही गए होंगे कि कितना मस्ट विन मैच है, क्योंकि तीन ही मैच डेज बचे हैं, थर्टी सिक्स, थर्टी सेवन और थर्टी एट। तो यहाँ पे तीन मैच डेज में ही दोस्तों अगर ये तीनों जीतेंगे तो तभी कुछ चांस होगा इनका यहाँ पे जुवेंटस से आगे पहुँचने का। अब यहाँ पे हम देखते हैं दूसरी जो हमारी अपोनेंट रहने वाली है आज Inter Milan की, वो है Genoa की टीम। Genoa दोस्तों सेवनटीन्थ पोजीशन में रिलीगेशन बैटल में, आप जानते होंगे कि बॉटम थ्री टीम्स रिलीगेट होकर दूसरे टीयर में चले जाती है, तो ऑलमोस्ट यहाँ पे बैटल चल रहा है इनके रिलीगेशन। थर्टी सिक्स इनके पॉइंट है, इनके लिए भी ये मैच बहुत क्रूशियल होगा, क्योंकि अगर यहाँ पे ड्रॉ भी करा लेते हैं तो ये यहाँ पे सेफ एक तरीके से रहने वाले हैं, तो इनके लिए भी बहुत क्रूशियल मैच होने वाला है। फोर्टी फोर गोल डिसेंट गोल इन्होंने स्कोर किया है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा सिक्सटी फाइव गोल इन्होंने पूरे सीजन में कंसीड कर दिए हैं। तो इससे पता चल गया होगा आपको कि यहाँ पे Genoa का डिफेंस उतना ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन उनका अटैक काफ़ी ठीक ठाक है। अब रिसेंट कुछ मैचेस के हम रिजल्ट देखते हैं Genoa के, तीन जीरो से टोरिनो से हार गए थे। उसके बाद आप देखेंगे लास्ट दो मैचेस में दो जीते, दो एक लेचे को हराया, उसके बाद दो एक से सैम्पडोरिया को हराया। तो रीसेंट फॉर्म Genoa की काफ़ी अच्छी चल रही है, तीन मैचेस में इनकी दो जीत और एक हार है। अब Inter Milan की रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे चार जीरो से इन्होंने स्पाल को हराया था, लेकिन उसके बाद दो लगातार इन्होंने ड्रॉ खेले, जिसकी वजह से इनको यहाँ पे थर्ड पोजीशन में डाउन आना पड़ा है। यहाँ पे आप देखेंगे दो दो ड्रॉ रोमा एक बहुत बड़ी टीम के अगेंस्ट, और फिर पिछले मैच में भी गोललेस ड्रॉ खेला इन्होंने फियोरेंटीना के अगेंस्ट। तो आज के मैच में जरूर Inter Milan की टीम चाहेगी कि वो यहाँ पे Genoa को हराए बड़े मार्जिन से, ताकि वो पॉइंट्स टेबल में और ऊपर आ सके। अब इन दोनों टीमों के बीच अभी तक इस सीजन में एक मैच हुआ है, वो Inter Milan ने जीता था और I think मुझे जहाँ तक याद है फोर जीरो से Inter Milan ने Genoa को हराया था उस मुकाबले में। तो यहाँ पे आप प्रोबेबल लाइनअप हम देख लेते हैं पहले Genoa की। तो इनका जैसा मैंने कहा डिफेंस ज़्यादा खास नहीं है, ज़्यादा गोल कंसीड कर दिए तो पेरिन इनके गोलकीपर होंगे, फॉर्मर जुवेंटस गोलकीपर है, अभी लोन में ही है जुवेंटस से। आज के मैच में काफ़ी सेव्स कर सकते हैं क्योंकि Lukaku, Eriksen, Lautaro Martinez, Alexis Sanchez जैसे प्लेयर काफ़ी शॉट्स ऑन टारगेट लेते हैं। अब इनके जो चार डिफेंडर्स है, डिफेंस सेक्शन में इन्होंने बिल्कुल अच्छा परफॉर्म नहीं किया, तो फिर भी एक इंपॉर्टेंट डिफेंडर मैं बता दूं, बिराची और यहाँ पे क्रिसिटो फुल बैक पोजीशन में खेलेंगे और गोल्डानिका और मसियालो खेलेंगे सेंटर बैक पोजीशन में। इन डिफेंडर्स में सबसे सबसे मेन प्लेयर इनके हैं वो है क्रिसिटो, इनके कैप्टन और इनके पेनाल्टी टेकर। आठ गोल इस सीजन इन्होंने मारे, जिसमें से सात गोल पेनाल्टीज में। तो इससे आप जान गए कि इनके डिफेंडर जो है क्रिसिटो है, इनके कैप्टन, इनका कितना मेन रोल है इस टीम में और इस टीम के वो सेकंड टॉप स्कोरर भी है। तो मेरे हिसाब से तो एसएल टीम में ये मस्ट मस्ट पिक रहने चाहिए, क्योंकि जो सीरियल लीग है दोस्तों इसमें पेनाल्टीज बहुत ज़्यादा मिलती है, तो यहाँ पे क्रिसिटो का इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इनके जो बाकी जो सेंटर बैक्स या डिफेंडर्स हैं उनका कुछ ज़्यादा खास नहीं है परफॉर्मेंस अभी तक। अब इनके जो तीन सेंट्रल मिडफील्डर्स खेलेंगे उसमें बहरामी, शोन और जगियोला खेलेंगे। अब इन तीनों में बहरामी दोस्तों प्रॉपर होल्डिंग मिडफील्डर है, ज़्यादा अटैकिंग रिटर्न नहीं देते, और जगियोला भी ज़्यादा कुछ खास अटैकिंग रिटर्न देते नहीं है। लेकिन लाशे सोन, आप में से बहुत से लोगों ने इस प्लेयर का नाम जरूर सुना होगा, आईएक्स के लिए खेलते थे लास्ट सीजन तक। आईएक्स लास्ट सीजन आपको याद होगा सेमीफाइनल में पहुंची थी यूसीएल के, टॉटनम के अगेंस्ट हारी थी, तो वहां तक ले जाने में इस प्लेयर का बहुत बहुत बड़ा रोल रहा था। और ये दोस्तों फ्री किक मास्टर हैं, फ्री किक जब भी लेते हैं डायरेक्ट गोल बहुत ज़्यादा चांसेस इनके बढ़ जाते हैं फ्री किक से गोल करने के, और ये प्लेयर कभी भी गोल असिस्ट कर सकता है और बहुत ज़्यादा चांसेस क्रिएट करता है। तो क्रिसिटो के बाद ये भी एक शोने भी इनकी टीम के मस्ट मस्ट पिक रहने वाले हैं और इनको भी बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। बाकी बहरामी और जगियोलो का अभी तक ज़्यादा खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। इयागो फाल खेलेंगे होल्डिंग अटैकिंग मिडफील्ड में, टोरिनो फॉर्मर टोरिनो प्लेयर है और ये प्लेयर भी बहुत ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर है। हालांकि लास्ट टाइम इन्होंने पेनाल्टी भी ली थी जब क्रिसिटो मैदान में नहीं थे, लेकिन फाल्क ने मिस कर दी थी। तो आज क्रिसिटो मैदान में हुए तो कन्फर्मली ये पेनाल्टी लेने वाले हैं, लेकिन फाल्क दोस्तों वैसे ओपन प्ले से गोल असिस्ट कर सकते हैं।
अब पांडेव और पिनामोंटी इनके दोनों फॉरवर्ड है। पांडेव इनके टॉप स्कोरर है, तो पांडेव एक मस्ट मस्ट पिक रहने वाले हैं, नौ गोल इस सीजन मार चुके हैं। पीनामोंटी भी दोस्तों चार या पाँच गोल स्कोर कर चुके हैं और असिस्ट भी कर सकते हैं। तो मैंने इनके कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में आपको बता दिया, क्रिसिटो है, शोने है, पांडेव और पिनामोंटी है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो कुछ इनके Genoa के इस सीजन के स्टेट, पांडेव सबसे ज़्यादा आठ गोल और क्रिसिटो आठ गोल जिसमें सात गोल पेनाल्टीज में, फिर पिनामोंटी पाँच, सनाब्रिया जो एक सब्सिट्यूट अपीयरेंस दे सकते हैं चार, शोने के दो हैं, फाल्क के दो और कसाटा दो, बाकी दोनों के एक एक गोल। असिस्ट में आप देखेंगे तो घिलियोनी की पाँच असिस्ट हैं, शान लासे शोने के तीन असिस्ट, सनाब्रिया स्टुरारो दो दो, बाकी सबके एक एक असिस्ट। तो ये इनके कुछ गोल स्कोरिंग और असिस्ट स्टैट है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब दोस्तों आप मेरे Telegram Channel से नहीं जुड़े तो ज़रूर जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो आप at the rate fantasy sports spy search मारेंगे 1.2 के या 1.3 के जब तक आप जुड़ेंगे इतने सब्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइनअप आने के बाद इस मैच की आठ ग्रैंड लीग और दो स्मॉल लीग टीम में यहीं पोस्ट करने वाला हूँ। लगभग सारे फुटबॉल मैचेस मैं यहीं कवर करता हूँ और जीएल में हमारी काफ़ी अच्छी रैंक आती है और एसएल में भी काफ़ी अच्छी विनिंग्स हो रही है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप Telegram Channel से ज़रूर जुड़ेंगे। अब बात करते हैं Inter Milan की प्लेइंग इलेवन की। हैंडानोविच इनके गोलकीपर होने वाले, काफ़ी एक्सपीरियंस गोलकीपर है सीरिया ए के और काफ़ी बेहतरीन ये सेव्स कर सकते हैं। अब दोस्तों ये खेलते हैं three in the back formation में, तो इनके एक मेन डिफेंडर है वो पिछले मैच में इंजर्ड हो गए थे, बहुत बड़ा झटका है फ्योरेंटीना वाले मैच में, वो उनका नाम है डिवरिच। तो दोस्तों उनका खेलना आज लगभग नामुमकिन सा लग रहा है, अगर खेले तो फिर तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गए, लेकिन जो रूमर्स आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग वो नहीं खेलेंगे। तो उनके बदले दोस्तों यहाँ पे नए three in the back formation में नए डिफेंडर खेलेंगे, उसमें डेम्ब्रोसिया आ जाएंगे उनकी प्लेस में। इसके अलावा बास्तोनी और गोडिन ये खेलते हैं दोस्तों three in the back formation में, थ्री फोर थ्री या थ्री फोर वन और टू ये फॉर्मेशन से खेलते हैं। तो डेम्ब्रोसिया, बास्तोनी और गोडिन होंगे। इसमें सबसे एक्सपीरियंस गोडिन है, आप जानते होंगे फॉर्मर एटलेटिको मैड्रिड प्लेयर है, हेडर्स में काफ़ी सॉलिड है, लेकिन थोड़ी थोड़ी इनकी एज हो गई है तो थोड़े एरर्स कर रहे हैं, लेकिन फिर भी लास्ट मैच इनका काफ़ी अच्छा गया था। बास्तोनी और डेम्ब्रोसिया भी दोस्तों हेडर्स में स्कोर कर सकते हैं। बाकी ये तीनों के बहुत ज़्यादा पासेज आज के मैच में आने वाले हैं। अब इनके जो दो विंग बैक्स हैं, विंग बैक्स जैसा मैं हर बार बताता हूँ वो होते हैं जो फुल बैक थोड़ा अटैक करते हैं, उसमें राइट विंग बैक पोजीशन में कैंड्रीवा और लेफ्ट विंग बैक पोजीशन में एशली यंग खेलेंगे। दोनों बहुत बार अटैकिंग है, खासतौर पे कैंड्रीवा दोस्तों ये प्लेयर गोल और असिस्ट दोनों कर सकते हैं, तो मेरे हिसाब से तो ये मस्ट मस्ट पिक रहने चाहिए। एशली यंग दोस्तों फॉर्मर मैनचेस्टर यूनाइटेड प्लेयर, ये भी दोस्तों असिस्ट करने में केपेबल है। इसके अलावा कभी-कभी रैंडमली गोल आ जाता है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों जो एंटोनियो कॉन्टे के मैनेजर है ये 60 से 70 मिनट के बाद विंग बैक जो होते हैं इनको सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, इनके बदले दूसरे विंग बैक्स आ जाते हैं, तो ये थोड़ा आपको ध्यान में रखना है। फिर भी दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों अपने दिन में गोल और असिस्ट कर सकते हैं। अब गैग्लियार्दिनी और ब्रोजोविच सेंट्रल मिडफील्ड में खेलेंगे। पहली बात इन दोनों के बहुत ज़्यादा पासेस आएंगे, दूसरी बात ये दोनों दोस्तों असिस्ट कभी भी कर सकते हैं, इवन गोल स्कोर भी कर सकते हैं। इवन ब्रोजोविच तो एरिक्सन या एलेक्सिस सेंचेस के साथ कभी कभी फ्री किक्स और कॉर्नर्स भी शेयर करते हैं। तो ब्रोजोविच एक तरीके से टॉनी क्रूज जैसे हैं, पूरे मैदान में घूमते हैं और बहुत ज़्यादा पासेज बनाते हैं। गैग्लियार्दिनी भी दोस्तों एक बहुत अच्छी चॉइस हो सकते हैं। अब अटैकिंग मिडफील्ड में एरिक्सन खेलेंगे, टॉटनम से जनवरी में आए, लेकिन ज़्यादा कुछ खास जब से जनवरी में आए किया नहीं है। लेकिन आप जानते होंगे जो प्रीमियर लीग पिछले काफ़ी टाइम से देख रहा है वो ज़रूर जानता होगा कि एरिक्सन कितना बड़ा नाम थे टॉटनम में, कभी भी गोल और असिस्ट कर सकते थे। तो यहाँ पे भी दोस्तों कुछ ऐसा ही कर सकते हैं। और मुझे याद है कोरोना ब्रेक से पहले एक मैच हुआ था, उसमें एरिक्सन ने डायरेक्ट कॉर्नर में गोल स्कोर कर दिया था। तो कभी-कभी ऐसे गोल पड़ते हैं, तो एरिक्सन एक बहुत अच्छी चॉइस आपके लिए हो सकते हैं। फॉरवर्ड पोजीशन में लुकाकू का खेलना लगभग कंफर्म है, इनके टॉप स्कोरर और इनके पेनल्टी टेकर। तो लुकाकू हमारे आज के मैच में खेले तो कैप्टन डेफिनेटली असल में होने वाले हैं। उनके साथ में या तो अलेक्सिस सेंचेस खेलेंगे या खेलेंगे लुटेरो मार्टिनेज। लुटेरो मार्टिनेज बार्सिलोना जैसे क्लब से लिंक है, बहुत डेडली स्ट्राइकर हैं और इसके साथ ही एलेक्सिस सेंचेस मैनचेस्टर यूनाइटेड से लोन में आए हैं। तो ये दोनों में से जो खेला वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और ये दोनों में से जो भी खेला वो गोल और असिस्ट कर सकता है। एलेक्सिस सेंचेस की तो रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार चल रही है। तो दोस्तों ये था कुछ इन्फॉर्मेशन Inter Milan के प्लेयर के बारे में। अब ये कुछ स्टेट्स उनके देखते हैं मेन मेन प्लेयर्स के। लुकाकू सबसे ज़्यादा 21 गोल पूरे सीजन में, जिसमें 6 गोल पेनाल्टी में, और लुटेरो मार्टिनेज आप देखेंगे 13 गोल। फिर इनके विंग बैक कैंड्रेवा 5, डिवराई जिनके बारे में मैंने बताया आज के मैच में इंजर्ड हो गए हैं उनके 4, गैग्लियार्दिनी 4, सेंचेस, ब्रोजोविच 3, यंग 3, सेंसी 3 जो इंजर्ड है। इसके अलावा आप देखेंगे डेम्ब्रोसिया, बास्तोनी, बिरागी और बलेरो 2-2 गोल। असिस्ट में आप देखेंगे कैंड्रेवा और सेंचेस के सबसे ज़्यादा 7-7 असिस्ट, ब्रोजोविच 5, बिरागी 4, लोटेरो मार्टिनेस, डिवराई, यंग, बरेला 3-3, लुकाकू, सेंची, वेचिनो और एरिक्सन 2-2 असिस्ट। तो ये इनके कुछ गोल स्कोरिंग और असिस्ट स्टेट है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं आपको बताता हूँ। जेनेवा से ये 3 प्लेयर फिर से मैं आपको बता रहा हूँ एसएल में बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। पांडव, इसके अलावा आप देखेंगे क्रिसिटा और शोने। Inter Milan से लुकाकू, मार्टिनेज या एरिक्सन, सॉरी एलेक्सिस सेंचेस में से जो खेला, एरिक्सन, कैंड्रेवा और ब्रोजोविच। अब Prediction दोस्तों मैं यहाँ पे इस मैच में क्लियरली इंटर को फेवर कर रहा हूँ, क्योंकि उनके लिए Genoa के कंपैरिजन में बहुत इंपॉर्टेंट मैच है और Genoa इंटर के मुकाबले बहुत वीक टीम भी है। तो मेरी Prediction आज के मैच में 2-0 क्लियरली इंटर होने वाली है। हालांकि 2-1 या 2-2 भी ये स्कोर लाइन हो सकती है, Genoa भी गोल स्कोर कर सकती है। तो ग्रैंड लीग में आपको हर एक कॉम्बिनेशन के लिए तैयार रहना है, जैसे कि 0-0 ड्रॉ की भी पॉसिबिलिटी है, 5-0 6-0 इंटर की भी पॉसिबिलिटी है, 2-2 ड्रॉ की भी पॉसिबिलिटी है, 1-0 Genoa की भी पॉसिबिलिटी है। तो ऐसे करके हर एक कॉम्बिनेशन की 8 ग्रैंड लीग और 2 एसएल टीम आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। नहीं तो आप at the rate fantasy sports spy search मारेंगे। 1.2 के या जब तक आप ज्वाइन करेंगे 1.3 के सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिलेगा, वहाँ से आपको जुड़ जाना है। लाइनअप आते ही मैं यहाँ पे 20 मिनट के बाद 8 जीएल और एक final small league team post करने वाला हूँ इस मैच की। तो लगभग सारे फुटबॉल मैचेस वहीं कवर होते हैं और मोस्टली मैचेस की जीएल टीम्स भी आती है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप जरूर जुड़ेंगे मेरे Telegram Channel के साथ। तो फिलहाल मैं अभी कोई डेमो टीम नहीं दिखा रहा हूँ सीधे, क्योंकि 11 बजे मैच है, दस दस सवा दस तक लाइनअप आ जाएगी, उसके बाद मैं डायरेक्ट टीम ही पोस्ट करने वाला हूँ। तो दोस्तों ये था दोनों टीम्स के बारे में डिटेल एनालिसिस। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। जय हिंद।